Namaskar Dosto, आपके लिए senior mis executive का क्वेश्चन एंड आंसर लेकर आ गया हूं। तो आइए Video को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा Microsoft Office, basic Excel, advance Excel, Power BI and Power Query सीखने के लिए। तो आइए अपने Video की ओर मूव करते हैं। दोस्तों जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, लिखा है combined column B and column C as per criteria. तो हमें ये हमारा कॉलम बी है, ठीक है, और ये हमारा कॉलम सी है, ठीक है। इन दोनों को हमें आपस में कंबाइन करना है। जैसे राहुल है और हमारा सी में क्या है, कोड ए, तो राहुल ए, ठीक है। और क्राइटेरिया हमारा क्या है, आइए देखते हैं। लिखा है if quantity is one then combine one time. जैसे यहाँ क्वांटिटी वन है तो हमें एक बार कंबाइन करना है। If quantity is two then combine two times. अगर यहाँ क्वांटिटी टू है तो इसे अमित बी को दो बार हमें कंबाइन करना है, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ है Amit B and Amit B, right. और लिखा है apply same method for all value, यानी हमें सेम टेक्निक्स और मेथड अप्लाई करना है इन सारे वैल्यू के लिए भी। तो अभी आप देखिए हमारा राहुल ए कंबाइंड होकर यहाँ आ गया है, ये देखिए राहुल ए है, अमित बी भी हमारा कंबाइंड है, लेकिन यहाँ देखिए टू टाइम, क्योंकि हमारा आप देख रहे हैं क्वांटिटी यहाँ टू बार है। श्याम सी, इसी तरह हमारा देखिए ये थ्री बार है, तो श्याम सी आप देख रहे हैं हमारा थ्री बार है। तो इस टाइप से हमें करना है, ठीक है। तो ये हमें फॉर्मूले के द्वारा करना है। तो आइए हम करते हैं। सबसे पहले हम इसको सेलेक्ट करेंगे और अल्ट एच ई ए प्रेस करेंगे तो ये हमारा क्लियर हो जाएगा फॉर्मेट। अब हमें सबसे पहले करना क्या है, आप देखिए यहाँ क्वांटिटी है, तो क्वांटिटी जितनी है इनका सम कर लीजिए। तो कितनी हो रही है आप देखेंगे, इनका सम करेंगे तो ये हमारा टोटल इलेवन क्वांटिटी हो रही है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ एक हेल्पर कॉलम इंसर्ट करेंगे, लिखेंगे हेल्पर, ठीक है। यहाँ हमने लिखा हेल्पर और हम इलेवन सीरियल नंबर इंसर्ट कर देंगे। वन लिखेंगे, कंट्रोल की को अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे, ठीक है, और जब ऐसा सिंबल बनने लगे तो इसको हम ड्रैग कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा इलेवन सीरियल नंबर यहाँ आ चुका है, ठीक है। और हम यहाँ एक और यहाँ भी एक हेल्पर कॉलम डालेंगे, ठीक है, और यहाँ हम सीरियल नंबर लिख लेंगे वन, इसको सेवन तक ड्रैग करेंगे। अब हम यहाँ एक फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, इक्वल टू वी लुकअप, ठीक है। लुकअप वैल्यू हमने लिया इसे, ठीक है। टेबल अरे हमने लिया इसे लिया, यहाँ से हमने यहाँ तक लिया, ठीक है, क्योंकि पहले हमें राहुल लाना है, उसके बाद हमें ए को कंबाइन करना है, ठीक है। कॉमा, अब हम यहाँ कॉलम इंडेक्स नंबर लिखेंगे टू, क्योंकि दूसरे कॉलम पे हमारा नेम है, ठीक है। और ब्रैकेट बंद करेंगे, इतना करेंगे। यहाँ हम ज़ीरो नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें अप्रॉक्सीमेट मैच कराना है, और ये हम क्यों कर रहे हैं आगे हम आपको समझाने वाले भी हैं, ठीक है। अब हम यहाँ क्या करेंगे, एंड, एंड का सिंबल लगाएंगे और डबल इन्वर्टेड कामा में एक स्पेस देंगे, क्योंकि हमें कंबाइंड भी करना है कोड को भी, ठीक है। और फिर यहाँ हम एंड देंगे और फिर से हम वी लुकअप फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। लुकअप वैल्यू हम फिर से से लेंगे, ठीक है। टेबल अरे हम फिर से सेलेक्ट करेंगे। अब हम टेबल अरे यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे, राइट। और हम अब कॉलम इंडेक्स नंबर क्या देंगे, थ्री। और अब हम क्या करेंगे, इस रेंज को फंक्शन एफ फोर प्रेस करके फ्रीज कर देंगे, राइट।
क्योंकि अगर हम फॉर्मूला ड्रैग करेंगे तो ऊपर नीचे हो जाएगा, रिजल्ट हमारा सही नहीं आएगा, इसलिए हम इसे एफ फोर प्रेस करके फ्रीज कर देंगे, राइट, और इंटर। तो अभी आप देखिए हमारा इतना काम हो गया। अब हम इस फॉर्मूले को ड्रैग करेंगे तो अभी आप देखेंगे हमारे पास रिजल्ट इस टाइप से आ चुका है, ठीक है। अभी हमारा पूरा रिजल्ट नहीं आया है, अभी मैं आपको समझा देता हूँ। अभी आप देखिए राहुल ए कंबाइंड हो गया, अमित बी कंबाइंड हो गया, श्याम सी कंबाइंड हो गया। अभी हमारा ये वाला क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा, इसको हम करेंगे, आपको समझा दें। तो ये देखिए हमारा यहाँ से यहाँ तक हमारा सेवन था, तो ये देखिए मोहन जी आ गया हमारा, लेकिन एट नाइन टेन इलेवन में भी हमारा मोहन जी आ गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमने अप्रॉक्सीमेट मैच लगाया था। अप्रॉक्सीमेट मैच क्या करता है मैं आपको समझा देता हूँ क्लियर। तो अब हमने अप्रॉक्सीमेट मैच क्यों लगाया इस चीज़ को समझते हैं। अभी आप देखिए सात के बाद हमारा कुछ भी लुकअप वैल्यू नहीं है, तो भी यहाँ देखिए हमारा नेम आ रहा है कंबाइंड होके। ऐसा क्यों, मैं बता रहा हूँ आपको। जैसे एट, तो एट को इसने यहाँ फाइंड किया, इसे एट नहीं मिला, तो एट जब इसे नहीं मिला तो अप्रॉक्सीमेट मैच करता क्या है, जो उससे पहले की सबसे लार्जेस्ट वैल्यू है। तो एट के पहले हमारा क्या है सबसे लार्जेस्ट वैल्यू सेवन, सिक्स नहीं है, फाइव नहीं है, सेवन है, तो सेवन का रिजल्ट लेके आ गया, ठीक है। नाइन को फाइंड यहाँ किया, नाइन नहीं मिला, तो नाइन के पहले हमारा देखिए सबसे लार्जेस्ट वैल्यू क्या है, इसको सेवन ही मिला, तो सेवन का लेके चला आया। सिक्स का लेके नहीं आएगा, फाइव का लेके नहीं आएगा, फोर का लेकर डेटा नहीं आएगा, क्योंकि उसके पहले की सबसे लार्जेस्ट वैल्यू लेकर आता है। ये अप्रॉक्सीमेट मैच का काम है, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर कोई भी कन्फ्यूजन है तो इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो करके वहाँ मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा काम हो गया। अब हमारा मेन कंसर्न क्या है, इस क्राइटेरिया को फॉलो करना, ठीक है। अगर यहाँ वन है तो हमें राहुल को एक बार करना है, यहाँ टू है तो अमित को हमारा दो बार यहाँ चाहिए हमें, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अब ध्यान से समझिएगा। अभी आप देख रहे हैं वन है तो यहाँ राहुल ए आया, ठीक है, यहाँ टू है तो यहाँ अमित बी हमारा आ रहा है, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, यहाँ जैसे ही हम देखिए फोर करेंगे, ध्यान से देखिएगा, तो ये देखिए यहाँ भी अमित बी हो गया। आप देख रहे हैं ऐसा क्यों हुआ, मैं आपको समझा देता हूँ। ये हमारा लुकअप वैल्यू थ्री था, थ्री इसे नहीं मिला तो थ्री के पहले हमारी कौन सबसे लार्जेस्ट वैल्यू है, टू, तो टू वाला रिजल्ट लेकर चला आया, समझ गए। इसलिए हमने अप्रॉक्सीमेट मैच लगाया था, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ चार है, ठीक है, ये तो हमारा हो गया। अब हम यहाँ चार की जगह यहाँ हम सेवन कर देंगे तो होगा क्या, अभी आप देखिए श्याम सी आ गया, ठीक है। अब सात की जगह यहाँ हम क्या कर देंगे, आठ कर देंगे, ठीक है। और यहाँ आठ की जगह हम क्या करेंगे, दस कर देंगे, ठीक है। और दस की जगह क्या कर देंगे, यहाँ ग्यारह कर देंगे। तो अब आप देखिए रिजल्ट हमारा किस टाइप से आ गया। श्याम तीन था तो देखिए तीन बार श्याम आ गया, ठीक है। अनीता डी एक बार था तो देखिए अनीता डी एक बार आया, ठीक है। अंजू ई दो बार था तो देखिए अंजू ई दो बार आ गया, ठीक है। कमला एक बार आ गया, मोहन जी एक बार आ गया। तो अभी हमने आपको यहाँ मैनुअली करके दिखाया, लेकिन यहाँ भी हमें फॉर्मूला अप्लाई किया है, लेकिन किस टाइप से किया मैं आपको सिखा देता हूँ, समझा देता हूँ। आपको करना क्या है, जैसे ये वन है तो अब मैं क्या करूँगा, इक्वल टू दिस, ठीक है, प्लस दिस, ठीक है। हमने क्या किया, A six plus D six, ठीक है, इंटर, और इसको हमने ड्रैग कर दिया। तो देखिए हमारा सेम फॉर्मूला यहाँ भी आ गया जो हमने मैनुअली किया था। तो अब हो क्या रहा है, ध्यान से समझिए। ए हमारा one lookup value Rahul A आ गया, राइट। अब हमारा लुकअप वैल्यू क्या है, टू, तो यहाँ इसको टू मिला, अमित बी लेके आया, ठीक है। उसके बाद हमारा लुकअप वैल्यू क्या है, थ्री, तो थ्री इसको नहीं मिला, आप देख रहे हैं, तो क्या होगा, टू की वैल्यू लेकर चला आएगा। तो यहाँ देखिए टू आ गया। अब हमारा क्या है, चार, चार पे क्या है हमारा, चार इसे मिल गया श्याम सी, तो श्याम सी लेके आया। तो अब हमारा पाँच, तो पाँच इसे देखिए चार के बाद पाँच नहीं मिला, तो क्या करेगा, पाँच के पहले की वैल्यू लेकर चला आएगा। तो ये देखिए श्याम सी लेके आया। फिर छः, छः भी इसे नहीं मिला, तो क्या करेगा, छः के पहले वैल्यू कौन सी है, श्याम सी, तो श्याम सी को लेके आया। सात, तो सात इसको मिल गया, तो अनीता डी को लेके आया, ठीक है। एट, एट हमारा क्या है, अंजू ई, तो देखिए अंजू ई को लेके आया। नाइन, तो नाइन तो यहाँ नहीं है, तो नाइन के पहले कौन सी वैल्यू हमारा, एट, तो अंजू ई को लेके आया। इसलिए हमने अप्रॉक्सीमेट मैच लगाया था। इतना आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये हमारा था रिजल्ट, ठीक है। इसकी मैं Practice File भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहे तो हमारे साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, ठीक है।